और बोकारो में पुरिस ने कोजी स्वीट्स में नो राउंड फाइरिंग कर देशित फिलाने वाले अपराधियों को देशी कारबाइन और देशी पिस्टल के साथ गिरफतार किया है बोकारो स्पी चंदंजा ने बताया कि जमीन कारुबार असुतोश्य यहां पर गोतम कारुबार में वच्चसव काइम करने के लिए फरार अभियुक्त कोशल बिहारी के साथ मिलकर अपराधियों का गैंग बनाना चाह रहा था साथी अस्पी ने यहीं कहा कि कोशल बिहारी बियेश सिद्धी थानाशेत्र में हुए राज़कुमार सिंग हत्यकार में भी बुख्या रोकी है और वह घटा के बाद से ही फरार चल रहा था कि थोड़ा साथ पिछे यहीं है कि सब 23 अपरेल को सोचना मिली कि कुछ अपराध कर्मी और यह उमीद था कि यहीं अपराध कर्मी है जो कोशी स्विट्स में जिन्होंने फाइडिंग की है वो बुकारों में फिर एसेंबल हुए हैं कुछ अपराध को करने के लिए उसको लेकर कल साम में इसमें में फ्रेड किया गया सिटी एरिया में जिसमें की तीन मुख अपराध कर्मी एक कोशल बिहारी कोशल बिहारी पहले और एक 302 के के में वांडेड हैं लगवग एक साल पहले की घटना है दुर्ण्दी बाहाग की केस जिसमें बांकी अभ्यूक्त जेल में है वो एक वांटेड है दूसरा गौरफ तिवारी और तीसरा अमित महली ये तीनों अभ्यूक्त जमा थे